नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अजया भारदुआज और स्वागत था आपके अपने ही चैनल A to Z बैंकिंग पे जहां पे आपको मिलती है हर एक टाइप के लोन की complete information और दोस्तों आज का हमारा जो टॉपिक है वो है education loan हमारे बहुत सारे subscriber ने हमें request की है और कहीं सारे दोस्तों के भी call आए तो उन्होंने भी यह request की कि सर एक education loan के उपर detailed video बनाईए तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको clear करने वाले हैं कि जो education loan है उसकी complete process क्या होती है कैसे आप ये loan bank से ले सकते हैं कितनी आपकी eligibility होनी चाहिए कितना आपको education loan के लिए rate of interest है जो वो bank को pay करना बढ़ता है कितनी इसकी minimum और maximum amount रहती है और कितने time period के लिए हमें ये मिल सकता है इस type के जितने भी सवाल हैं दोस्तों आज इन सब के उपर बहुत ही detail में हम बात करने वाले हैं लेकिन इन सबी सवालों के उपर बात करने से पहले एक चीज मैं यहाँ पर आपको clear करना चाहूँगा दोस्तों कि हम ये बात बहुत अच्छे से समझते हैं कि जब भी बच्चे 10th और 12th के बाद higher studies के लिए जाते हैं जैसे graduation और post graduation तो उस case में हमारे parents के पास sufficient fund नहीं होता या फिर यूँकर यह है कि उनकी financial capacity इतनी नहीं होती कि वो हमारी पढ़ाई का जो total खर्च है जैसे college की tuition fees है hostel का खर्चा है उसके बाद laptop और किताबे हैं उस सारा का सारा खर्चा जो पर वो खुद उठा सके इसके पीछे कारण भी है दोस्तों अगर हम सिरफ 10 या 15 साल पीछे जाएं तो जो courses सिरफ 2 या 3 लाख रुपे में हो जाते थे आज वही course 15 से 20 लाख रुपे में होते हैं अगर हम किसी अच्छे college या किसी अच्छे institute से करने जाते हैं तो दोस्तों ऐसी condition में funds की कमी होना हमारे parents के पास एक आम बात है तो इस बात के लिए आपको बिल्कुल भी tension लेने की जुरूरत नहीं है दोस्तों क्योंकि आज के time पे हर एक bank जो है वो आपको study loan देता है ये loan आप कैसे ले सकते हैं इस process को complete जानने के लिए हमारी request आप से कि इस video को बिन skip किये और तक जरूर देखिएगा और अगर आप हमारी channel पर नए है तो please इसे subscribe कर लिजिए ताकि इस type की असली जिन्दगी से जूड़ी हुई और information से भरी हुई video हम आपके लिए लेके आए वो directly आप तक पहुँचती रहे और अगर आपको video पसंद आता है तो please इसे like कीजिए और दोस्तों share कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये information पहुँच सके तो आईए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले बात करते हैं eligibility की और eligibility में ये 5 चीज़े आपके पास होनी चाहिए education loan के लिए सबसे पहली जो होती है दोस्तों वो होती है आपकी age अगर आपकी जो age है वो 16 साल से 35 साल तक है तो आप education loan के लिए eligible है उसके बाद second चीज होती है आपकी residential seat जो की इंडिया की होनी चाहिए अगर आप हिंदूस्तान के सथाई निवासी है तो आप education loan के लिए eligible है उसके बाद तीसरी जो चीज होती है दोस्तों वो होता है आपका confirmed admission जी हाँ आपका जो admission है वो किसी भी college या फिर university से confirmed हुआ होना चाहिए उसका आपके पास या तो admission letter होना चाहिए या फिर जो है वो आपके college या उनिवस्टी का prospectus होना चाहिए जिससे confirm हो सके कि आपका जो admission है वहाँ पे confirmed हो चुका है और जो आपकी university है वो recognized होनी चाहिए UGC या फिर AICTE government से और दोस्तों यही same condition apply होती है फोर्न के लिए अगर आप फोर्न में यानि देश से बाहर अगर पढ़ाई करना चाहते है तो वहाँ का भी same आपके पास confirmed admission letter जो होना चाहिए उसके बाद जो चोथे नंबर की चीज होती है दोस्तों वो होता है आपका co-applicant जी हाँ इसमें आपके लावा एक co-applicant लिया जाता है वो आपका कोई भी family member हो सकता है आपके father, mother, wife या आपके husband हो सकते हैं और जो co-applicant है दोस्तों वो bank इसलिए लेता है कि कल को अगर आप repayment ना कर पाए तो bank उनसे जो आपकी repayment है वो ले सके लोन की जो amount है वो ले सके तो ये 5 चीज़ अगर आपके पास हैं दोस्तों तो आप जो है वो education loan के लिए eligible है इसके बाद दोस्तों आगे बात करते हैं कि जो education loan है वो कौन-कौन से courses को cover करता है तो दोस्तों generally इसमें सारे के सारे जो course हैं वो cover हो जाते हैं आप graduation करना चाते हैं या फिर post graduation करना चाते हैं आप कोई engineering से related course करना चाते हैं या फिर आप जो medical line से related कोई course करना चाते हैं तो वो सारे के सारे इसके अंदर cover हो जाते हैं और इन सबसे अलग अगर आप कोई vocational training करना चाते हैं जैसे air hostess की training है या फिर pilot की training है तो उन सभी training को भी जो education loan है वो cover कर लेता है यह तो बात हुई दोस्तों courses की आईए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आपके expense की कि कौन-कौन से आपकी खर्चे education पे जो आप करने वाले हो यह loan अपने अंदर cover करता है यहाँ पे दोस्तों आपकी college की जो tuition fees होती है वो इस loan के अंदर 100% cover हो जाती है और college fees के लावा वहाँ पे आपकी जो exam fees है या फिर library की fees है वो भी सारी की सारी आपकी education loan के अंदर ही cover हो जाती है इन सब के लावा वहाँ पे आपका जो accommodation है food है जैसे hostel का खर्चा मैस का खर्चा वो भी सारा का सारा education loan के अंदर cover हो जाता है और इन सब के लावा आपकी किताबे हैं आपके laptop है या फिर आपको technical courses करते हैं तो उसके लिए जिस equipment के आपको जुरूरत होती है वो भी education loan के अंदर cover हो जाता है और दोस्तों इन सब से अलग अगर आप कहीं बहारवी देश में पढ़ाई करते हैं तो आपका जो traveling expense होता है वो भी education loan के अंदर बड़ी ही आसानी से cover हो जाता है और इन सम के अलावा आपका कोई और खर्च है जो आपका पढ़ाई पे होने वाला है तो वो भी ये loan अपने अंदर cover कर लेता है तो दोस्तों यहाँ पे हम ऐसा कह सकते हैं कि आपकी पढ़ाई पे होने वाला total जो खर्चा है वो सारा का सारा खर्चा education loan के अंदर आपका cover हो जाता है तो यह बात भी दोस्तों आपके expense की यानि खर्चे की इसके बाद अब हम बात करते हैं loan amount की जिहां दोस्तों कि कितनी amount का education loan वो आपको मिल सकता है तो दोस्तों अगर आप इंडिया के अंदर पढ़ाई करना चाहते हैं तो 15,00,000 तक का loan आपको मिल सकता है और अगर आप इंडिया से बाहर विदेश में पढ़ाई करना चाहते हैं तो उस case में आपको 75,00,000 तक का education loan है वो बैंक से मिल सकता है जिहां दोस्तों 75,00,000 तक का loan आपको bank से मिल सकता है कुछ PSU bank हैं जो आपको 20 या 25,00,000 तक का loan देते हैं लेकिन बहुत सारे ऐसे private bank भी हैं जो आपको 75,00,000 तक का education loan बड़ी आसानी से दे देते हैं दोस्तों amount के बाद अब हम बात करते हैं security की की loan के against में क्या क्या security जो है bank आपसे लेता है दोस्तों अगर आप 4,00,000 तक का loan लेते हैं तो यहाँ पर आपको किसी भी type की security bank को नहीं देनी होती यह कह सकते हैं कि यह unsecured loan होता है लेकिन इस case में भी आपको एक co-applicant देना होता है आपके parents को bank जो है वो co-applicant के रूप में लेता है और दोस्तों अगर आप 4,00,000 से 7,00,000 रुपे तक का education loan bank से लेते हैं तो उस case में co-applicant के साथ एक third party guarantor भी कहीं सारे bank जो है वो मांग लेते हैं उसमें आपके कोई भी relative हो सकते हैं जो आपकी भी हाव पे guarantee दे सकें कि कल को अगर आप वो loan नहीं pay करेंगे तो वो आपकी जिगाए पे उस loan को pay कर सकते हैं इसके बाद दोस्तों अगर आप 7,00,000 रुपे से ज़्यादा का loan लेते हैं तो उस case में bank एक collateral security मांगता है मतलब कि आपको loan के against में आपकी कोई property देनी पड़ेगी आपके कोई FD है जो वो bank के पास गिरवी रखनी पड़ेगी या फिर आपकी कोई life insurance policy है वो आपको देनी पड़ सकती है या फिर आपकी कोई non agriculture land है जो वो bank को security के लिए देनी पड़ती है security के बाद अब हम बात करते हैं moratorium period की दोस्तो जो moratorium period आपको education loan के लिए मिलता है वो courses plus one year मतलब कि चार साल का अगर आपका courses है तो उस course के दोरान तो simple सी बात है दोस्तो आप जो अपनी repayment है वो start नहीं कर सकते तो उसके बाद आपको एक साल तक का time और bank से मिलता है उसके बाद आपको आपकी repayment start करनी पड़ती है और अगर आपकी job लग जाती है तो job plus six month मतलब job लगने के बाद 6 महीने के बाद आपको आपकी repayment start करनी पड़ती है तो इन दोनों में से जो भी case आपके साथ पहले होता ह तो उस case में आपको repayment जो है वो start करनी पड़ती है और दोस्तों इन दोनों में से अगर आपके साथ कोई भी case नहीं होता है suppose कीजिए कि एगर आपकी job नहीं लगती है और एक साल भी आपको हो जाता है तो उस case में आपके जो co-applicant होते हैं उनको आपकी जो repayment है वो start करनी प पड़ता है तो I hope दोस्तों जो moratorium period है यह आपको अच्छे से clear हो गया होगा इसके बाद अब हम बात करते हैं margin money की कि आपको अपनी जेब से इसमें कितना खर्चा जो है वो करना होता है तो दोस्तों अगर आप 4 लाख रुपे तक का loan bank से लेते हैं तो उस case में आपको margin money कु हैं तो उसमें से आपको 30,000 रुपे खुद खर्च करने पड़ेंगे मतलब college में starting में जो admission है वो 30,000 रुपे तक का आपको खुद करवाना पड़ेगा और अगर आप India से बाहर कहीं पढ़ाई करना चाते हैं तो उस case में आपको दोस्तों 15% का जो खर्चा है total जो आपकी loan की amount है या फिर यह कहिए कि total आपको course का वहाँ पर खर्चा है उसमें से 15% आपको खुद करना पड़ेगा एक्जम्पल अगर मैं यहाँ पर लूँ तो मानली जी अगर आपका total खर्चा 25,000 रुपे है तो उसमें से दोस्तों 35,000 रुपे का जो खर्चा है वो आपको खुद करन लोन लेते हैं तो उस case में आपको 10 साल से कम का समय मिलता है और अगर आप 7,000,000 रुपे से ज़्यादा का लोन लेते हैं तो उस case में आपको 15 साल तक का भी जो टर्णियोर है वो मिल सकता है और दोस्तों मैं यहाँ पर जनरली बात करूँ तो 3, 5 और 7 साल तक के जो लोन है य आपके college के उपर जिहां दोस्तों अगर आपका जो admission है वो किसी अच्छे college में हो जाता है जिसे TR1 grade का कोई college है तो वहाँ पे आपको rate of interest है वो best से best मिलता है यानि बहुत कम मिलता है अगर SBI bank का मैं example आपको दूँ तो इन college के अंदर SBI bank आपको 8.5% पे education loan दे देता है और अ बात करूँ HDFC bank की तो वहीं पे दोस्तों HDFC bank आपको minimum से minimum 9% और दोस्तों maximum 13.6% तक education loan करता है उसके बाद अगर हम PNB bank की बात करें तो दोस्तों PNB bank की 5 अलग-अलग franchises है जिसका photo भी आपके सामने show होगा इसमें हर एक franchise अलग-अलग rate of interest पे जो है वो loan करती है आप खुद एक बार चेक कर लीजिए तो I hope दोस्तों जो rate of interest का factor है ये भी आपको बहुत अच्छे से clear हो चुका होगा दोस्तों अब हम बात करते हैं documents की education loan के लिए कौन-कौन से जो documents है bank आपसे मांगता है सबसे पहले यहाँ पे दोस्तों आपको एक application form देना होता है जिस पे आपकी passport size की photo जो है वो लगी होई होनी चाहिए second जो चीज होती है उसमें आपके और आपके parents के ID proof होते हैं जैसे आपका आधार card, pen card, water card और passport भी आप अपना दे सकते हैं तीसरे नमबर पे दोस्तों आपको आपके address proof देने होते हैं जिसमें आपका वही same आधार card, water card, passport या फिर इन से के form 16 या फिर 2 साल की ITR returns देनी होती है और इन समसे लग दोस्तों 6 महीने की update banking भी bank को देनी होती है इसके बाद दोस्तों अगर आपका जो loan है वो 7.5 लाख रुपे से ज्यादा का है तो उस case में collateral security भी bank को जो है आपको देनी पड़ेगी उसमें आपकी कोई FD हो सकती है या कोई insurance policy हो सकती है कोई non agriculture land जो है वो गिरवी bank के पास आपको रखनी पड़ेगी collateral security के तोर पे collateral security के बाद दोस्तों आपको जो है bank को admission letter देना पड़ेगा जो की college की तरफ से आपको मिलता है जब आपका admission जो है college में confirm हो जाता है तो उस case में आपको admission letter भहाँ से मिलेगा वो कौनसी और कितनी fees जो है लेता है इसमें अगर आप लेना चाहते हैं तो अपना food और accommodation यानि कि hostel और mess का जो खर्चा है वो भी add करवा सकते हैं इसके बाद दोस्तों आपको एक margin money की receipt भी देनी होती है जो आपको 5% और 15% की margin money हमने बताई थी दोस्तों उसकी receipt भी आपको जो ह 12 के जो certificate है आपके वो देने पड़ेंगे और अगर आप post graduation के लिए जाते हैं तो उस case में आपके graduation के जो documents है वो bank को देने पड़ेंगे तो यह सारे documents है दोस्तों जो bank आपसे मांग सकता है आपके education loan के लिए और दोस्तों documents के बाद अब हम बात करते हैं disbursement की कि जो amount है वो आ आपके account में एक भी पैसा नहीं जाता और अगर आप college की fees के लावा बाहर से कुछ purchase करते हैं जैसे laptop purchase करना है books purchase करनी है या कोई आपको other equipment purchase करना है तो वो भी जो amount होगा वो directly bank vendor जो होगा आपका उसके ही account में पे करेगा आपको इस case में एक भी पैसा आपके account में नहीं मिलता जाना चाते हैं उसके उपर एक बार proper research करें और अपने college के उपर proper research करें कि college की job placement है वो कैसी है और जिस field में आप जाना चाते हैं उस field में scope है वो कैसा है कहीं ऐसा नहीं हो दोस्तों कि आप किसी गलत college में admission ले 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 जहां से आपकी job ना लगे तो उस case में दोस्तों आपके parents के उपर एक financially बहुत बड़ा बोज आ जाएगा और आपके दिमाग में भी बहुत सारा जो tension है वो education loan का आ सकता है इसके बाद second चीज है दोस्तों किसी भी bank में बात करने से पहले एक बार आप अपने college से बात कीजिए कि college वाले ही खुद bank के साथ में tie up करके रखते हैं education loan के और वो पहले ही दोस्तों जो rate of interest है उसको negotiate कर लेते हैं तो हो सकता है दोस्तों वहाँ पे आपको कम से कम rate of interest वो मिल जाए यही सारी चीजी जो है apply होती है foreign universities के उपर भी अगर आप देश से बाहर पढ़ना चाहते हैं तो वहाँ भी आप college में ये university में पता कर सकते हैं आपके clear करना चाहूंगा कि हमारी एक team है जो कि loan के sector में काम करती है हम हर एक sector में deal करते हैं दोस्तों आप home loan लेना चाहते हैं lap loan SME BT top up जो भी आप loan लेना चाहते हैं हम आपको करवा के देते हैं और अगर आप हमारे through loan लेना चाहते हैं तो आपको भी यहाँ पे number show होगा आप directly इस number पे call करके हमसे बात कर सकते हैं और banking से related जितनी भी information आप लेना चाहते हैं वो भी ले सकते हैं यहाँ पे हम आपको best से best service देने का बादा करते हैं तो आज किस वीडियो में दोस्तों जितनी भी information हमने आपको दी है educational loan को लेके I hope वो सारी की सारी आपको clear हो चुकी होगी और अ हमें suggest करना चाहते हैं वो भी आप हमें comment section में comment करके जरूर बताईएगा और आज का जो यह वीडियो है आपको पसंद आया है तो इसे like कीजिए और दोस्तों ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक यह information पहुंच सके और अगर आप हमा कमाते रहें जाहें दोस्तों